अबे इलमत वरना सर को फोन दिख जाएगा और मेरे सारे डाइमन्ड वेस्ट कर देंगे आज तो किसे भी करके सकूरी को इंप्रेस करके ही रहूंगा अरे आज तो आडम नहीं आया पिकनिक में बहुत मज़ा आएगा अरे आडम सासा का नाम रिया और आडम सासा आजिर अरे सर आभी यहाँ पर आए हो क्या अबे आडम आया क्या हेलिकोप्टर लेके आसर सही पकड़े है और तू इधर आ तो गया पर रहेगा का न हमारे पास तो पाँच ही केम्प है वो तो सब ने ले लिए अरे Adam सासा कोई नई, आप हमारे साथ हमारे केंप में आ जाओ अरे कोई नई क्रिमिनल्च स्थ तुम मेरे साथ आ जाओ मैंने मकबूल बैया से बोलकर, पूरी बिल्डिंग ही यहाँ बनवा दी अरे आडम हम यहाँ पर केम्प करने आये है तुम मकबूल भया को वापस बेजी दो फीक से मास्टर मैं जा रहा सूँ पर हमारे आडम सासा को परिसान ना करना परना वन टेप मार दूँगा चल आडम अभी यह सब चोड़ और केम्प में सब की मदद कर शकुरी देखो अब मैं वो जरने से चलांग लगाूँगा वेसे यह तो मेरे लिए बायात का काम है देखो मेला बीस्टी ओपी अडम सासा चलो इसके बीस्टी के मज़े अड़ेते है शकुरी तुमारा बेस्टी ओपी नहीं बोट है एक नमबर का अबे नुबडे मुझे बॉट की बोल रहा है तू तो डर पोखे एक नमबर का इतनी छोटी सी चलांग कौन लगता है तर अगर तू बॉट नहीं है तो साबिट करके दिखा वो उपर वाड़े पूल से चलांग लगा के दिखा अरे मैं कोई बोल नहीं हूँ अभी ठलांग लगाता हूँ पर एक मिनित यार ये तो मैंने जितना सोचा था उससे कही ज़्यादा उचा है अरे बचा लो कोई आरम सासा ये बोल तो सच में कूट गया अरे मोरी मैया पूरा शरीर चिल गया आज के बाद कभी ऐसा नहीं करूंगा अरे बेश्टी तुम ठीक तो हो ना अरे सकुरी मर्द को दर्द नहीं होता और देखा नूबलो तुमने मैं कोई बोट नहीं हूँ हाँ यार तुम बोट नहीं हो पर एक नमबर के बेवकूफ हो इतने उचे से छलंग तो एक बेवकूफ भी लगा सकता है मेरे पापा ने कैसे गजो को स्कूल में रखा हुआ है अरे वैसे तुमने ये सर पे मास्क पेना है तो कुछ दिखता है क्या हाँ बोट मुझे सब कुछ दिखता है चड़ तो साबिट करके दिखा ये कितनी उंगलिया है बता मेरे को इसमें साबिट क्या करना ये तो पाँच उंगलिया है नहीं उंगलिया तो चार ही होती है एक तो अंगुठा होता है अब आलोक मैंने तुझे यहीं सिखाया है किया अब तक एक मचली नहीं पकड़ पाया आलोक एक बहुत बड़ी मचली पकड़ोना मुझे देखनी है शासा आप एक बहुत बड़ी मचली पकड़ लो शकूरी इंप्रेस हो जाएगी ये लोग क्रिमिनल एक काम कर अंदर जाके मेरे लिए मचली धून के आ ठीक है आडम चाचा मैं अभी मगर मच पकड़ जाता हूँ मुझे लगता नहीं ये पकड़ पाएगा अभी मकबूल भया से बोलके मचली मगवा लेता हूँ अरे मुझे लगता नहीं है आलो किस जनम में मचली पकड़ पाएगा अरे ये क्या आडम ने इतनी बड़ी मचली पकड़ ली अरे ये देखो सर्ण हमने इतनी बड़ी सर्क